हेलो गाइस, मैं हूं रंजीत कुमार और आज आपके लिए लेकर आया हूं एक अनोखी कहानी। तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं। बेटा तू जाना, जाकर आराम कर ले, मैं रिया का जोड़ा रख दूंगी। श्यामली जो कि अपर्णा की सास थी, श्यामली ने अपनी बहू अपर्णा के हाथ से शादी का जोड़ा लेते हुए कहा। मगर माँ, अपर्णा कहते कहते चुप हो गई और अपनी सास को देखने लगी। ये पहली बार नहीं था। उसने नोटिस किया कि जब से घर में शादी की भीड़ भाड़ शुरू हुई है, उसे शादी के कामों से किसी न किसी बहाने अलग रखा जा रहा है। शुरू में वह कुछ समझी नहीं थी, पर लगातार इस तरह की बातों ने अब उसे हर्ट करना शुरू कर दिया था। वह चुप से अपने कमरे में चली गई और दीवार पर लगी अमर की तस्वीर को भीगी आंखों से देखने लगी। श्यामली ने लाखों में ढूंढकर अपने बड़े बेटे अमर के लिए अपर्णा को पसंद किया था। अपर्णा थी भी वैसी। बहुत जल्द ही उसने अपने गुणों से सारे परिवार को अपना बना लिया था। अमर भी उस पे जान छिड़कता था, पर इनकी प्यारी सी गृहस्थी की उम्र बहुत ज्यादा लंबी नहीं रह सकी। अमर आर्मी में था। बॉर्डर पे लड़ते हुए वह शहीद हो गया और अपने पीछे अपर्णा को रोता बिलखता छोड़ गया। अपर्णा को एक शहीद की विधवा कहकर लोगों ने सर आंखों पे बिठाया। पूरे मोहल्ले में उसे खूब सम्मान दिया जाने लगा। ससुराल में भी उसे खूब प्यार मिला। श्यामली अपने बेटे की कमी बहू को लार प्यार करके पूरी करने लगी। अमर की कमी तो कभी पूरी नहीं हो सकती थी। उसके जाने के बाद जो खालीपन अपर्णा सह रही थी वो कभी भी भरने वाला नहीं था। लेकिन घर वालों के प्यार और अपनेपन ने अपर्णा को संभलने में बहुत हद तक मदद करी। देखते देखते करीब 1.5 साल बीत गए। अपर्णा को इतने सालों में भी कभी भी विधवा या अभागन जैसे ताने नहीं सुनने पड़े थे। इनफैक्ट उसे एक बेटी की तरह भी प्यार और अधिकार मिले। सास ससुर और देवर ननद के अपनेपन में वह अपना दुख भूल गई। खुद की किस्मत पे गर्व होता उसे कि एक मायका छूटा तो दूसरा मायके मिल गया, जहां से उसकी कभी विदाई नहीं होनी थी। मन ही मन इठलाती वह। एक हफ्ते पहले ही उसके ननद रिया का रिश्ता तय हुआ था। सब लोग बहुत खुश थे। अपर्णा और श्यामली ने शादी की खरीदारी की लिस्ट बनाई और शॉपिंग करने में बिजी हो गई थी। सब कुछ अच्छा चल रहा था। फिर घर में मेहमान आने लगे और वो होने लगा जिसकी कल्पना भी नहीं की थी किसी ने। उसे अचानक आराम करने को कहा जाने लगा। वह बस किचन और मेहमान नवाजी के लिए पुकारी जाने लगी थी। शुरू में उसने गौर नहीं किया था, पर एक दिन जब मोहल्ले की औरतें गीत के लिए आए और वह भी शामिल होने लगी तो काकी ने फुसफुसा के श्यामली के कान में कहा, देख बहू, शादी ब्याह की बात है, सुहागिनों के आशीर्वाद से बच्ची का घर बसेगा, लेकिन जिसका खुद का सुहाग नहीं रहा वो कैसे सुहागन होने का आशीर्वाद देगी। सच तो यही है ना कि बहू विधवा है, उसे शगुन के कामों से दूर रख। कैसी बातें करते हो काकी, बेटी है वह हमारी, और आज के जमाने में ये सब कौन देखता है। उसने पति खोया तो हम सबने भी एक रिश्ता खोया, इसका मतलब तो हमें भी शगुन के कामों में नहीं रहना चाहिए। श्यामली ने तो कह दिया, पर माँ का मन काकी की कही बातों को पूरी तरह नकार नहीं पाया था। मैंने तो भले की कही बहू, बाकी तुझे जो ठीक लगे, काकी ने हाथ नचाते हुए कहा और अपर्णा को घूर के देखा। अपर्णा ने सुना अनसुना कर दिया था। उस दिन के बाद से उसने नोटिस किया कि उसकी माँ जैसी सास अचानक से सास बन गई, जिसकी बहू अभागन थी, जिसने घर घुसते ही अपने पति को निगल लिया था। श्यामली ने खुलकर अपर्णा से कभी कुछ नहीं कहा, लेकिन उनके व्यवहार में अपर्णा ने सब कुछ महसूस कर लिया था। अपर्णा टूट सी गई थी। श्यामली के व्यवहार का बदलाव घर में भी सबने महसूस किया, लेकिन किसी ने ज्यादा ध्यान नहीं दिया, क्योंकि ये सब कभी सपने में भी नहीं सोच सकते थे वे लोग। शादी का जोड़ा श्यामली को पकड़ाकर बुझे मन से वह अपने कमरे में आ गई थी। आज उसे अमर की कमी बहुत महसूस हो रही थी। ना चाहते हुए भी वह फूट फूट कर रोने लगी। उसे समाज के तानों से मतलब नहीं था, लेकिन अपनी माँ समान सास से ऐसी उम्मीद भी तो नहीं थी। आखिरकार थक कर उसने नियति को स्वीकार कर लिया और खुद को शादी के रिवाजों से अलग कर लिया। भाभी, भाभी, मेरे चूड़ियों का सेट नहीं तैयार किया आपने अब तक। रिया उसे खोजती हुई कमरे में आ गई। अपर्णा को रोते देख रिया को जैसे जोर से झटका लगा। भाभी, आप रो रही हो, क्या हुआ भाभी? तबीयत ठीक नहीं है क्या? मम्मी को बुलाऊं क्या? रिया घबरा गई। पिछले एक साल में उसने अपर्णा को हमेशा मुस्कुराते ही देखा था। नहीं रिया, कुछ नहीं, बस आज अमर की बहुत याद आ रही है, अपर्णा ने मायूस आवाज में कहा और फपक फपक कर रोने लगी। रिया ने उसे कस के बाहों में भींच लिया। उसे समझ नहीं आया कि अचानक अचानक उसे समझ में नहीं आया। सुबह से गहमा गहमी थी, घर मेहमानों से भरा हुआ था। रिया की बारात बड़े धूमधाम से दरवाजे पे लगी थी। रिया की नजरें बस अपनी भाभी को ढूंढ रही थी, पर अपर्णा ने सर दर्द का बहाना बना दिया था और अपने कमरे में चली गई थी। दिन भर अपर्णा शादी के रिवाजों से बहाने बनाकर बचती रही, लेकिन जब दुल्हन दुल्हा के गठबंधन के रस्म के लिए भाभी को खोजा जाने लगा तो श्यामली बेचैन होने लगी कि अब कैसे मना करेगी वह सबको। श्यामली जी, अपर्णा को बुलाओ, गठबंधन की रस्म तो भाभी के ही हाथों होनी है ना, अपर्णा के ससुर व्यास जी ने कहा। तो श्यामली ने नजरें चुराते हुए कहा, नहीं, वह नहीं आ सकती व्यास, वह विधवा है ना, कैसे गठबंधन जैसी पवित्र रस्म कर सकती है। माँ, ये क्या कह रही हो तुम, तुम कब से ऐसी बातें करने लगी? अभय ने फुसफुसा कर कहा। उसने सुना तो जैसे उसे यकीन ही नहीं हुआ।
उसने नाराजगी से अपनी मां को देखा। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि ये शब्द उसकी उस मां ने कहे हैं जिसने अपर्णा को रिया से भी बढ़कर प्यार किया था। श्यामली, होश में हो ना? क्या बकवास कर रही हो? अप्पू सुनेगी तो कितनी तकलीफ होगी उसे, सोचा है तुमने? व्यास जी ने श्यामली की बांह पकड़ी और उसे एक किनारे ले जाकर सख्त स्वर में बोले, हाँ माँ, भाभी को कितना बुरा लगेगा। मैं खुद भाभी को लेकर आती हूँ। अगर गठबंधन होगा तो बस उन्हीं के हाथों से होगा। हैरान सी रिया ने मंडप से उठते हुए कहा। लोगों में खुसर फुसर होने लगी थी। कोई श्यामली को सही कह रहा था तो कोई गलत। कुछ लोगों को यही समझ नहीं आ रहा था कि शहीद की विधवा कह के सर आंखों पे बिठाने वाले लोग आज उसे अपशगुनी कैसे कह सकते हैं। हाँ हाँ, मैं तो दुश्मन हूं ना उसकी। अरे समाज के नियम हैं, सदियों से चल रहे हैं, मैंने कौन सा शुरू किया है। और बेटी की शादी की बात है, जरा सा रस्मों से दूर ही तो रखा है उसे। उसके साथ कोई अत्याचार तो नहीं कर दिया ना? श्यामली ने हड़बड़ा कर रिया की कलाई पकड़ ली। वह व्यास के पास खिसक आए और फिर गिड़गिड़ा के बोली, शादी ब्याह की बात है व्यास, कल को कुछ ऊंच नीच हो गई तो क्या करेंगे हम? बस जरा सी सावधानी बरतने में क्या हर्ज हो गया। श्यामली ने अपने आंसू पोंछते हुए कहा, बस बहुत हो गया, अब बस करो श्यामली। उफ, शर्म आ रही है मुझे तुम्हारी सोच पर। कल को भगवान ना करे हमारी रिया होती अपर्णा के जगह तो क्या तब भी तुम ऐसी ही बातें कहती। व्यास जी श्यामली की बात सुनकर आपे में नहीं रह पाए। उनकी सांस ऊपर नीचे होने लगी थी। वह अवाक रह गए थे यह सब सुनकर। मैं जा रही हूँ भाभी को लाने, रिया ने नाराजगी से अपनी माँ को घूरा। तू रुक रिया, मैं लेकर आता हूँ भाभी को। श्यामली को घूरता हुआ अभय अपर्णा के कमरे की तरफ बढ़ गया। ओह अच्छा, तो तुम्हारी यही घटिया सोच के कारण वह शादी में दूर दूर थी, तभी आजकल वह ज्यादातर अपने कमरे में आराम कर रही थी। अब समझ में आया। व्यास जी को जैसे अचानक ही शादी के नियमों के दौरान अपर्णा के दूर दूर रहने का कारण समझ में आ गया। उफ, क्या बीत रही होगी उस बच्ची पे, कैसे सहा होगा उसने अपनी माँ का यह सौतेलापन। ओह श्यामली, तुमने ये क्या किया। व्यास जी अपना सर पकड़कर वहीं पास ही एक कुर्सी पर ढह गए। श्यामली एक पल को दुविधा में पड़ गए। उसकी आंखें सोचने वाली स्थिति में सिकुड़ के छोटी सी छोटी हो गई। भाभी चलिए, उठिए, बहुत हो गया, मंडप पे चलिए, रिया वेट कर रही है आपका। अभय ने अपर्णा के कमरे में कदम रखते हुए आदेशात्मक लहजे में कहा, अभय मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं नहीं आ सकती। अपर्णा ने अपने आंसू छिपाते हुए कहा और नजरें नीचे झुकाकर अपने पांव के अंगूठे से जमीन खुरेदने लगी। बस बहुत हो गया आपका बहाना।
हमें सब पता चल गया है, आप इस घर की बहू हैं। भैया के नहीं रहने से आपका ये हक खत्म नहीं हो जाएगा। वैसे तो हमने भी भाई बेटा खोया है, अब शगुन का काला टीका सिर्फ आप ही के हिस्से में क्यों भाभी, आप चलिए बस। अभय ने सिसकती हुई अपर्णा की कलाई पकड़ी और उसे खींचते हुए मंडप में ले आया। अगर अपर्णा आगे बढ़ी तो मेरा मरा हुआ मुंह देखोगे सब, मैं कह रही हूँ ऐसा। अचानक ही श्यामली अभय के सामने आते हुए चीखी, माँ। रिया चीख पड़ी। श्यामली व्यास जी की आंखों से आंसुओं की बारिश होने लगी थी। वे बेबस हो उठे और अपर्णा के सर पे हाथ रखकर वहां से जाने लगे। माँ, भाभी का विधवा होना अगर इन्हें गुनाहगार बनाता है तो अब से ये विधवा नहीं रहेगी। मैं ब्याह करूंगा इनसे, मेरी ब्याहता है ये आज से। मैं मांग भरता हूँ इनकी और अब से अभय की सुहागन है ये, इस घर की बहू है। अभय ने मुट्ठी भर सिंदूर लिया और अपर्णा की मांग में भरने के लिए उसकी तरफ बढ़ा। अचानक ही उसकी बढ़ी हुई कलाई को अपर्णा ने मजबूती से थाम लिया। उसने आहिस्ते से अभय की कलाई को छोड़ा और श्यामली के सामने जा खड़ी हुई। आंसुओं से भीगा चेहरा और सैकड़ों सवालों से भरी आंखें उठी। वहां उपस्थित सारे लोगों से जैसे अपने सवाल के जवाब मांगने लगी। माँ, अमर से मेरा रिश्ता 7 जन्मों का जरूर था, क्या आपका रिश्ता उनसे इतना कमजोर था कि उनके जाते ही वो टूट गया? उनके जाने के बाद मेरा नाम बदल दिया इस समाज ने और मैं उनकी विधवा कहलाई, और ये नाम जीवन भर के लिए इस सफेद साड़ी के रूप में बांध दिया गया मुझसे। तो आप पापा, अभय, रिया, आप सबको समाज ने कोई नाम क्यों नहीं दिया, जबकि मेरा रिश्ता तो उनसे बस कुछ साल पहले जुड़ा था, लेकिन आप सब तो खून के रिश्ते से जुड़े थे ना। बताइए ना माँ, ऐसा क्यों होता है कि जब पत्नी की मृत्यु होती है तो पुरुष के लिए समाज किसी तरह का कोई बंधन, कोई बेड़ियां, नियम कायदे नहीं बनाता, लेकिन जहां पति की मृत्यु हुई कि माँ एक स्त्री की जिंदगी की डोर विधवा या सुहागन के नेम टैग पर ही क्यों टिक जाती है माँ? मंगलसूत्र के रूप में पुरुष के नाम का एक पट्टा टांग दिया जाता है स्त्री के गले में, जैसे कि किसी कुत्ते के गले में उसके मालिक के नाम का पट्टा। और ये मंगलसूत्र, ये सिंदूर, ये बेजान चीजें क्यों किसी जीती जागती इंसान एक स्त्री के जिंदगी जीने के तरीकों का मालिक बन जाता है माँ? ऐसा क्यों होता है कि पति के होने ना होने से पत्नी के नाम से लेकर उसकी हर एक क्रियाकलाप पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया जाता है? क्यों माँ? क्या अमर के मर जाने से मेरा आपकी अपू का कोई वजूद नहीं रहा? क्या अमर के न होने से मेरा न होना आपके लिए कोई मायने नहीं रखता? अपर्णा की आहत हुई भावनाओं का सारा दर्द आज उसके होठों के रास्ते बाहर आने को जैसे मचल उठा। उसने आहत स्वर में अभय की तरफ देखा जो आंखें झुकाए चुपचाप खड़ा था। और अभय अभय, तुमने भी अपना फैसला एक विधवा बेचारी पर थोपना ही चाहा ना। मेरी मांग में सिंदूर भरने के पहले तुमने एक बार भी मेरी मर्जी नहीं पूछी। क्यों अभय, क्या तुम्हें भी यही लगता है कि अगर मेरी मांग में किसी पुरुष के नाम का सिंदूर न हो तो मुझे एक इंसान होने का अधिकार नहीं मिल सकता है? मैं बिना पुरुष नाम के सहारे इज्जत से, अपनी इच्छा से अपनी ही जिंदगी नहीं जी सकती हूँ। ऐसा ही सोचा ना तुमने अभय? अपर्णा जैसे कलप कर बोली। नहीं, अभय बुरी तरह तड़प उठा अपनी प्यारी सी भाभी के इल्जाम पर। वह लगभग गिड़गिड़ा कर बोला, भाभी मुझे माफ कर दीजिए, माँ की कसम ने मुझे जैसे जैसे पागल कर दिया था। उस वक्त बस इतना समझा आपका ये नालायक अभय कि आपका विधवा होना अगर श्राप है तो ये लाल रंग ही उस श्राप को काटेगा। मुझे माफ कर दीजिए प्लीज। व्यास जी के कदम जहां के तहां रुक गए थे। उनकी आंखों में गर्व था। बेटा देश के लिए लड़ा था और बहुत समाज के खोखले नियम के लिए लड़ रही थी। अपर्णा में उन्हें आज अमर की छवि नजर आ रही थी। जीती रहो बेटा, भगवान करे ऐसा बेटा हर घर में हो। व्यास जी ने अपर्णा के सर पर प्यार से हाथ फेरा। रिया के आंखें खुशी से नम थी। श्यामली अवाक खड़ी कभी अपर्णा को देख रही थी तो कभी वहां उपस्थित लोगों को, जो तमाशा बीन बने खड़े थे और खुसर फुसर में व्यस्त थे। इन्हीं कथित समाज के चार लोगों के लिए उसने अपनी बच्ची, अपनी अप्पू का दिल दुखाया। छी! अचानक ही उनकी नजर जैसे शर्म से जमीन में गड़ने लगी थी। अपर्णा सिसक सिसक के रो रही थी। अब भी उसके सामने अपने दोनों हाथ बांधे खड़ा था। भाभी मुझे माफ कर देना, आपको आपका हक दिलाने का और कोई रास्ता समझ नहीं आया था मुझे। काश कि इस नालायक के भेजे में इतनी सी बात आ जाती। अगर मैंने आपका दिल दुखाया हो तो जो चाहे सजा दे लो मुझे। आप हमेशा ही अमर भैया की अर्धांगिनी के नाते ही हमारे परिवार का हिस्सा रहेंगी, लेकिन अगर आपको इस नालायक पे जरा सा भी भरोसा हो तो मुझे स्वीकार करके मेरा उपकार कीजिए। आपके हर फैसले का मैं तहे दिल से स्वागत करूंगा। अभय अपर्णा के पास हाथ जोड़कर अपने घुटनों पे बैठ गया। बेटा मुझे माफ कर दे अप्पू, मेरी बच्ची, जाने अनजाने मैंने तुझ पर बड़ा जुल्म किया, मुझे माफ कर देना बेटा। पता नहीं कैसे मैं सबकी बातों में आ गई थी, लेकिन तूने मेरी आंखों पर से खोखले आडंबर का पर्दा हटा दिया बेटा। हे भगवान, मुझसे कैसा अनर्थ हो गया, मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दे मेरी बच्ची। श्यामली को अपनी गलती का एहसास उसके बच्चों ने करा दिया था। वह अपर्णा के गले से लग सिसक उठी। माँ, पापा। काफी देर से खामोश खड़े रिया ने कहा, मुझे अपना गठबंधन मेरी भाभी से ही करवाना है। मेरी अपर्णा भाभी ही मेरा गठबंधन करेगी। इस घर की बड़ी बहू के हाथों से मेरे गठबंधन का अधिकार कोई नहीं छीन सकता। ये समाज के ढकोसले तो बिल्कुल भी नहीं। अमर भैया के रहने या न रहने से मेरी भाभी के अधिकार और व्यक्तित्व पर कोई भी कोई आंच नहीं आ सकता। ये एक इंसान का एक इंसान से वचन है। भाभी आइए, आइए और मेरी आइए मेरी भाभी, इस घर की बड़ी बहू का फर्ज पूरा कीजिए। मैं यहाँ इसी मंडप में आपका इंतजार कर रही हूँ। रिया ने अपर्णा के चेहरे पर पड़े सिंदूर के छींटों को साफ करते हुए कहा, जो अभय की कलाई थामते वक्त उसके चेहरे पर गिरे थे। जाइए भाभी, और रही शादी की बात तो वो फैसला पूरी तरह से आपका होगा। आप अच्छे से समय लेकर सोच समझ के अपना फैसला लीजिए। आपके हर फैसले में हम आपके साथ हैं। अभय ने रिया की बात का समर्थन करते हुए कहा। हाँ रिया, मेरी बहू ही अपनी ननद का गठबंधन का रस्म करेगी। श्यामली ने अपर्णा की कलाई पकड़ी और आगे बढ़ते हुए बोली, हाँ मेरी बच्ची, आ, तेरी माँ को माफ कर दे अप्पू, और आज इस मंडप पे हम दोनों माँ बेटी मिलकर समाज के मुंह पर तमाचा मारेंगे। श्यामली ने अपने आंसुओं को पोंछा और गर्व से बच्चों की तरफ देखा। थोड़ी देर बाद ही अपर्णा ने खुशी खुशी अमर की पत्नी की हैसियत से रिया का गठबंधन किया और बड़ी बहू का फर्ज पूरा किया। फिर उस रात एक Anokha vivah हुआ उस मंडप में। समाज द्वारा अस्वीकृत एक नाम ने एक नए रिश्ते की नींव रखी। अपर्णा के हाथों दुल्हा दुल्हन के गठबंधन का रस्म पूरा हुआ। फिर इस रात एक अनोखे विवाह का साक्षी बना वह मंडप और वहां उपस्थित समाज के कथित चार लोग। यह Anokha vivah मुंह चिढ़ा रहा था हमारे समाज के खोखले रस्म रिवाज को। तो दोस्तों, हमारी ये कहानी यहीं खत्म होती है। आप हमें बताएं कि आपको ये कहानी कैसी लगी। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए हमारी चैनल A2Zstory को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें ताकि जब भी मैं कोई कहानी अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद।